Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपके अपने इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की जो hornbill बुक का चैप्टर नंबर 5 है, the ailing planet the green movements role. और इस चैप्टर के कवर करेंगे आज हम MCQs यानी कि multiple choice questions. So let's begin with our first question. Question number 1, what did the sign in the zoo in Alaska read? तो अलास्का एक ऐसी जगह है जहां पर एक जू है और वहां पे एक साइन बोर्ड लगा था। उस साइन बोर्ड पे क्या रीड हो रहा था यानी क्या लिखा हुआ था वो हमें बताना है। तो चार ऑप्शंस दिए हैं एंड करेक्ट ऑप्शन हमें चूज करना है। Option number A, do not disturb animals, animals को डिस्टर्ब मत करिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था वहां पर as per your chapter. Second, do not blow horn, do not blow horn यानी कि अपनी गाड़ी का हॉर्न मत बजाइए, एनिमल्स को हो सकता है डिस्टर्बेंस हो, तो ऐसा भी कुछ नहीं लिखा था वहां पे। यूजुअली ये सारी चीजें जू में लिखी रहती हैं बट वहां पे ऐसा नहीं लिखा था। The world's most dangerous animal, वहां पे लिखा था कि दुनिया का सबसे डेंजरस एनिमल, एनिमल है, और कौन है ये नहीं लिखा था क्योंकि उस बोर्ड के नीचे एक लिखा बड़ा सा मिरर यानी कि आईना लगा हुआ था। तो आईने के सामने कौन खड़ा होगा? हम, यानी हम ह्यूमंस। तो वहां लिखा था कि इस दुनिया में सबसे डेंजरस एनिमल वो है जो आपको इस मिरर में दिखाई दे रहा है, और मिरर में हमको हम खुद दिखाई दे रहे हैं। तो यानी कि उन जू के आ, मतलब जो अथॉरिटीज हैं उनका कहने का ये मतलब था कि इस दुनिया का सबसे डेंजरस एनिमल एनिमल नहीं है, जानवर नहीं है जिसको आप इधर जू में देखने आए हो, बल्कि आप खुद हो, क्योंकि आपने इनकी लाइफ को बहुत बर्बाद करके रखा है। आप एनिमल एक्सटिंक्शंस कर रहे हो, हंटिंग कर रहे हो, आप अपने एनवायरनमेंट को इतना खराब कर रहे हो। तो सोचिए अलास्का के जू में क्या लिखा गया था, the world's most dangerous animal, और वो किसको बता रहे थे डेंजरस एनिमल? हम ह्यूमंस को, क्योंकि वहां मिरर लगाया था और मिरर में ह्यूमंस अपने आप को ही देख सकते थे। So option number number C is the right option to this question. D none of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. Next, every 4 days the world population increases by. World की जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, हर 4 दिन में कितनी बढ़ जा रही है? तो ऑप्शंस हमें यहाँ दिए हुए हैं, हाफ अ मिलियन यानी आधा million, two, option number B 2 million बढ़ जा रही है हर 4 दिन में, सी 1 मिलियन या D none of the above. तो जैसे कि हमने चैप्टर पढ़ा है और हमने फैक्ट के बारे में पढ़ा है कि हर 4 दिन में जो वर्ल्ड की जनसंख्या है, जो पॉपुलेशन है, वो 1 मिलियन से इंक्रीज हो रही है यानी बढ़ रही है। So option number C is the right option to this question. Next, who said that the tropical forest are the power house of evolution? ये जो लाइन है कि जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, जो हमारे पेड़ पौधों से भरे जो हमारे जंगल हैं, वो पावर हाउस है एवोल्यूशन का, यानी कि कोई चीज़ जब इवॉल्व होती है या यानी डेवलप होती है विद टाइम, तो ये वही पावर हाउस है जहाँ पे चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं। तो ये चीज़ क्यों बोली गई है कि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो पावर हाउस है एवोल्यूशन का, और ये किसने बोली है? तो ऑप्शंस है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने बोली है, तो ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट भाई साहब एक पोएट है, पता नहीं यहाँ पे इनका नाम कैसे आ गया।
डॉक्टर बत्रा, भाई डॉक्टर बत्रा फेमस हैं, एड्स में देखा है बाल वाल लोगों के लगवाते हैं, तो उन्होंने ये सब चीज़ें नहीं बोली हैं। Mister Lester Brown, mister Lester Brown ने दूसरे स्टेटमेंट्स दिए इसी चैप्टर में, बट ये स्टेटमेंट नहीं दिया है। डॉक्टर मायर्स, तो यस डॉक्टर मायर्स एक बहुत फेमस डॉक्टर है और उन्होंने ही ये स्टेटमेंट दिए है कि जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हैं, जो हमारे घने जंगल हैं, वो पावर हाउस है एवोल्यूशन का, क्योंकि जितने भी सोर्स रिसोर्सेज हैं हमें इन्हीं जंगल से, इन्हीं फॉरेस्ट से ही मिलते हैं, जैसे वुड हो गया, टिम्बर हो गया, सारी चीज़ें। तो लोग अगर डिफॉरेस्टेशन करेंगे यानी पेड़ काटेंगे तो आप समझ लीजिए ये फॉरेस्ट ख़त्म कर रहे हैं, यानी खुद के रिसोर्सेज के मीन्स एंड सोर्सेज को ख़त्म कर रहे हैं। So option number D is the right option, यानी डॉक्टर मायर्स ने ही ये स्टेटमेंट दिया था। Next, what is leading to deforestation at an alarming rate? Deforestation यानी जब आप पेड़ काटने की प्रैक्टिस करते हो at a very large number, तो ये डिफॉरेस्टेशन को कि आ, को किस कौन सी चीज़ इस डिफॉरेस्टेशन को लीड कर रही है, यानी किसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है at an alarming rate. Alarming rate यानी कि एकदम हाई टाइम आ गया है। तो ऑप्शंस है सेल ऑफ फ्रूट्स, आप फ्रूट्स बेच रहे हो इस वजह से डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, तो भाई पेड़ होंगे तभी तो उसमें से you will pluck fruits and बेचोगे मार्केट में जाके, तो ये ऑप्शन तो नहीं है। सेल ऑफ वेजिटेबल्स यानी सब्जियां बेच रहे हो जाके, इस वजह से आप डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, नहीं भाई पेड़ होंगे तभी तो सब्जियां आएंगी, तभी तो उनको बेचोगे। Sale of fuel wood, fuel wood यानी वो लकड़ी जिसको खाना पकाने के लिए जलाया जाता है। आज भी गांव में देखोगे तो लोग लकड़ी जला के अपना चूल्हा जलाते हैं और उसी पे अपना खाना बनाते हैं। वहाँ पे गैस या वहाँ पे स्टोव का वहाँ पर कोई भी अभी भी चलन नहीं है। तो क्योंकि लोग पेड़ इसीलिए काट रहे हैं वहाँ के ताकि वो पेड़ काटें और उसकी लकड़ी को यूज करें एज अ फ्यूल वुड, यानी लकड़ी जला के उस पर अपना खाना पकाएं। इस वजह से बहुत ज़्यादा deforestation at an alarming rate हो रहा है। तो ये एक ऑप्शन है जो कि आंसर है और आपकी बुक में भी इसी तरह से बिल्कुल मेंशन्ड है। नन ऑफ the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. Next, what is the concept of sustainable development? ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या मतलब है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये होता है कि आप जो भी रिसोर्सेज यूज कर रहे हो इस नेचर के, इस एनवायरनमेंट के, उसको आप उतना ही यूज करो जितना आपकी नीड है, जितना आपकी ज़रूरत है। अगर आप वेस्ट करोगे तो आपके फ्यूचर में आने वाली जो आपकी पीढ़ी है, जो आपकी आने वाली जनरेशन है, उन लोगों के लिए ये सारी चीज़ें नहीं बचेंगी। ऑब्वियसली जो चीज़ें आपके ज़रूरत की हैं वो आने वाली जनरेशन को भी ज़रूरत लगेगी, यूसेज में आएंगी। तो अगर आप वेस्ट कर दोगे और ख़त्म कर दोगे इन चीज़ों को तो वो लोग कैसे यूज़ करेंगे?
तो यही बोला जा रहा है कि आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट करो, उतनी ही रिसोर्सेज यूज करो जितने आपकी ज़रूरत के हैं विदाउट वेस्टिंग, क्योंकि आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते अपनी फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को भी, क्योंकि जो नीड्स आपकी हैं एग्जैक्टली वही नीड्स आपकी आने वाली पीढ़ी के लिए भी होंगी। इसी का मतलब होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो चार ऑप्शंस दिए हैं, उसमें से हमें चूज करना है। डेवलपमेंट ऑफ द पास्ट, आपको अपने पास्ट का डेवलपमेंट करो, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है। नो भाई, डेवलपमेंट फॉर द नेक्स्ट है डेवलपमेंट फॉर द फ्यूचर, आपको फ्यूचर के लिए डेवलपमेंट करना है। तो यस, फ्यूचर जनरेशन के लिए हमें डेवलपमेंट करना है, तो ये इसको हम रख लेते हैं कि हो सकता है आंसर हो। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generation. तो ये वो डेवलपमेंट है जो प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स को मीट करे, यानी उनकी ज़रूरतों को पूरा करे, लेकिन without compromising the needs of the future generation. आप अपनी ज़रूरतों को ऐसे मत पूरा करिए कि आप फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ बचाएं ही ना, क्योंकि उन्हें भी वो सारी चीज़ों की ज़रूरत होगी जिन्हें आज आपको ज़रूरत पड़ रही है। सो ये ऑप्शन सेकंड वाला नहीं होगा, क्योंकि बिल्कुल clear cut definition option number C में दी हुई है। Development of the croplands, croplands वो लैंड्स होते हैं जहाँ पे क्रॉप्स यानी फसलें उगती हैं, उन्हें डेवलपमेंट करना यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो I am sorry, development of the crops का कॉन्सेप्ट uh, अलग है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट अलग है। So option number C is the right option, इसी को बोलते हैं हम sustainable development. Next, what is one of the reasons for the exploitation of the environment? Environment के एक्सप्लॉयटेशन में यानी एनवायरनमेंट को बर्बाद होने के रीजन में क्या इनमें से ऑप्शंस हैं? तो आंसर है एफॉरेस्टेशन। एफॉरेस्टेशन यानी पेड़ लगाना, डिफॉरेस्टेशन पेड़ काटना, उसी को उल्टा एफॉरेस्टेशन लगाना। तो भाई ये तो अच्छी बहुत बात है अगर आप एफॉरेस्टेशन कर रहे हो, इससे एनवायरनमेंट आपका एक्सप्लॉइट यानी बर्बाद थोड़ी हो रहा है, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। इंक्रीजिंग पॉपुलेशन यानी बढ़ती हुई जनसंख्या, तो yes we can say that कि ये एक आंसर हो सकता है, क्योंकि अगर आपकी जनसंख्या, आपकी पॉपुलेशन बढ़ रही है, जितनी ज़्यादा लोग उतना ज़्यादा लोगों का कंजम्पशन, यानी जितनी ज़्यादा लोग होंगे उतना ज़्यादा लोगों की नीड्स होंगी, इन्वायरमेंट के रिसोर्सेज उतना ज़्यादा यूज़ होंगे और उतनी जल्दी ख़त्म होंगे। तो अगर पॉपुलेशन बढ़ रही है तो ये बहुत बड़ा और मेजर रीज़न है आपके एनवायरनमेंट के एक्सप्लॉयटेशन में, और यही क्लियरली आपके चैप्टर में मेंशन भी है। इसीलिए बोला गया कि पॉपुलेशन कंट्रोल मेजर्स पे आप ध्यान दीजिए और इसको प्रमोट करिए। एनिमल एक्सटिंक्शंस, एनिमल एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, भाई एनिमल अगर एक्सटिंक्ट हो रहे हैं तो हो सकता है उनकी हैबिटेट खत्म हो रही है, मे बी ह्यूमन रीजन हो सकता है इसके पीछे या नहीं हो सकता, लेकिन पर्टिकुलरली एनवायरनमेंट के एक्सप्लॉयटेशन में पॉपुलेशन का बहुत मेजर रोल है, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। नन ऑफ द अबव होगा नहीं, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number B, increasing population.
Next, what will the grasslands turn into if systems become unsustainable? Unsustainable का मतलब होता है जब आप प्रेजेंट लेवल को मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, सस्टेन करके नहीं रख पा रहे हो, आप उसको मैनेज नहीं कर पा रहे हो। तो जो ग्रासलैंड्स होते हैं वो लैंड्स होते हैं जो ग्रास यानी घास से ढके हुए रहते हैं। अगर ग्रासलैंड्स को आपने अच्छे से सस्टेन नहीं कर पाए, यानी इनको अच्छे से आप बचा नहीं पाए, तो इसका क्या रिजल्ट निकलेगा, ग्रासलैंड्स किन चीज़ों में टर्न यानी कन्वर्ट हो जाएंगी। तो ऑप्शंस हैं cattle will have no food to eat, cattle यानी भेड़ बकरी गाय, इन लोगों के पास खाना खाने के लिए नहीं होगा, तो ऐसा तो कुछ नहीं है भाई, ग्रासलैंड नहीं होगा तो भाई किसी पेड़ की पत्ती खा के ये लोग अपना गुजारा कर लेंगे, ऐसा तो है नहीं। Turn into barren waste land, ये बैरन वेस्ट लैंड यानी बंजर ज़मीन में कन्वर्ट हो जाएंगे। और अगर कोई ज़मीन बंजर में, बंजर ज़मीन में कन्वर्ट हो गई यानी बैरन वेस्ट लैंड में कन्वर्ट हो गई, तो यानी वो वेस्ट है, it is of no use, उस पर आप कोई एग्रीकल्चर नहीं कर सकते, कोई क्रॉप्स नहीं ग्रो सकते, ग्रो कर सकते और किसी पर्पस के लिए उस लैंड को आप यूज़ नहीं कर सकते। तो अगर ग्रासलैंड्स को सस्टेन नहीं किया तो it will turn into barren wasteland, ये एक राइट ऑप्शन है। सॉइल क्वालिटी विल इम्प्रूव, अगर ग्रासलैंड कर खराब हो गए तो उनकी सॉइल क्वालिटी अच्छी हो जाएगी, भाई अच्छी होगी तो अच्छे पेड़ उगेंगे ना, तो ऐसा थोड़ी है। बैरन वेस्टलैंड बन गया फिर तो सॉइल फॉइल सब खत्म, कुछ किसी काम की नहीं है वो जमीन, नथिंग विल हैपन, कुछ भी नहीं होगा, तो ऐसा तो है नहीं भाई। अगर आपने ग्रासलैंड्स को सस्टेन नहीं कर पाए अच्छे से तो वो बैरन वेस्टलैंड में कन्वर्ट हो जाएंगे, यानी एक ऐसी ज़मीन जिसका कोई यूज नहीं है फ्यूचर में। So option number B is the right option to this question. Next, who is the author of the chapter the ailing planet the green movement's role? ये जो आपका चैप्टर है इसके ऑथर कौन है, किसने लिखा ये चैप्टर? चार ऑप्शंस दिए। नेकचंद, नेकचंद नहीं है, इन्होंने तो रॉक गार्डन बनाया था चंडीगढ़ में, ये राइटर नहीं है आपके इस चैप्टर के। विक्रम सेठ ये भी नहीं है, खुशवंत सिंह ये भी नहीं है, नानी पालकी वाला यस, क्योंकि हमने चैप्टर पढ़ा है, हमने क्लियरली पढ़ा था कि नानी पालकी वाला इस चैप्टर के ऑथर हैं, इन्होंने ही लिखा है chapter. So option number D is the right option to this question. Next, when was the sustainable development used by the World Commission on Environment and Development? एक World Commission of Environment and Development, ये एक बहुत बड़ी कम्युनिटी, एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे फोकस करता है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इन लोगों ने कब से यूज करना स्टार्ट किया, कौन से ईयर में? तो चार ऑप्शंस हैं, ए 1887, बी 1991, सी 1987 या D 1981। So the correct answer is option number C, that means 1987। इसी ईयर में World Commission of Environment and Development ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था और यूज किया था।
Next, scientists have catalogued about dash living species which mankind shares the earth. Species का मतलब क्या होता है? अलग-अलग जीव जंतुओं की जातियां, स्पीशीज। तो साइंटिस्ट ने ये कैटलॉग किया है, यानी कि ये ढूंढ निकाला है कि हम ह्यूमंस इस धरती पर अकेले नहीं रह रहे, इंस्टेड हम तो इस धरती को शेयर कर रहे हैं कितनी मिलियन स्पीशीज या अलग-अलग एनिमल्स और जीव जंतुओं की जाति के साथ। तो ऑप्शंस है 1.1 million species, B 1.4 million species, C 1.9 million species या डी 1.7 मिलियन स्पीशीज। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1.4 मिलियन स्पीशीज। तो बेसिकली उनके कहने का मतलब यह है कि हम इस धरती पर अकेले नहीं रह रहे हैं, हमें हक नहीं है अकेले इस धरती के रिसोर्सेज को यूज करने का, हम तो इस धरती को, इस अर्थ को शेयर कर रहे हैं 1.4 मिलियन स्पीशीज यानी अलग-अलग जीव जंतुओं की प्रजातियों के साथ, यानी कि सबके साथ सारे रिसोर्सेज शेयर करने हमें, तो उस हिसाब से हमें शेयर करने बिना किसी चीज को वेस्ट किए हुए। So option number D 1.4 million living species, यानी इतनी तो जिंदा है और इतनी ढूंढ निकाली और कितनी है वो तो अभी तक पता भी नहीं है। तो 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज के साथ हम ह्यूमंस इस अर्थ को शेयर कर रहे हैं। Next, at what rate are the forests in India depleting? Depleting यानी घट रहे हैं या डिक्रीज हो रहे हैं, ओके। तो कितने रेट पे, ये एक फैक्ट है, कितने रेट पे इंडिया के जो फॉरेस्ट हैं, जो जंगल है, वो डिप्लीट हो रहे हैं, यानी कि घटते जा रहे हैं ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन। तो ऑप्शंस हैं A at the rate of 31.7 million acres a year, B at the rate of 3.7 million acres a year, C at the rate of 17.3 million acres a year, या D none of the above. तो आंसर है आपका option number B at the rate of 3.7 million acres a year. 3.7 million acres of land पूरे एक साल में कम हो रहा है और इस रेट पे हमारे फॉरेस्ट इंडिया में, हिंदुस्तान में घट रहे हैं। So this is a fact जो कि क्लियरली आपका मेंशन्ड है आपकी बुक में। So option number B is the right option to this question. Next, where was the message the world's most dangerous animal written in the zoo? Alaska के एक जू में लिखा था, एक मैसेज लिखा था उन्होंने एक जगह पे, और वो मैसेज था the world's most dangerous animal. तो ये जो मैसेज है ये अलास्का के जू में कहाँ लिखा था? तो उन्होंने ये एक मिरर यानी एक आईने पर लिखा था ताकि आईने में लोग खुद अपने आप को देखें, क्योंकि उनके कहने का मतलब था कि आप जू में एनिमल्स को, जानवरों को देखने आए हो, लेकिन ये जानवर, ये एनिमल्स इस दुनिया के डेंजरस एनिमल्स नहीं है, खुद आप, खुद ह्यूमंस इतने डेंजरस एनिमल्स हो क्योंकि आपने इतने एनवायरनमेंट को बर्बाद करके रखा है, डिस्ट्रॉय करके रखा है। तो उन्होंने कहाँ लिखा था? मिरर पे, ऑन the Lions cage यानी लायन के पिंजरे के बाहर लिखा था, ऑन अ ट्री एक पेड़ के ऊपर उन्होंने ये मैसेज लिखा था, या बोर्ड, एक नोटिस बोर्ड पे लिखा था। कहाँ लिखा था? तो बिल्कुल क्लियरली मैंने आपको बताया था, मिरर पे लिखा था, यानी आईने पे, जहाँ पे ह्यूमंस खुद को देख सक रहे थे कि हाँ हम ही वो डेंजरस एनिमल है, इन एनिमल से भी ज्यादा डेंजरस हम खुद ह्यूमंस हैं। So option number A mirror is the right option to this question. Next, when did the green movement help environmentalist to raise awareness about the harmful condition of the earth? तो ग्रीन मूवमेंट, ग्रीन मूवमेंट का जो ये रोल है, ग्रीन मूवमेंट का मतलब ये होता है कि आपको जितने भी रिसोर्सेज हैं उसको जितनी ज़रूरत है उसी को यूज़ करना है, अपने एनवायरनमेंट को, अपने एनवायरनमेंट को डिप्लीट नहीं होने देना है और ग्रीनरी बढ़ानी है, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ बढ़ाने। तो जो ग्रीन मूवमेंट ने एनवायरमेंटलिस्ट यानी वो लोग जो एनवायरनमेंट के बारे में बहुत कंसर्न रहते हैं, फिक्र करते हैं, उनकी हेल्प कैसे करी ताकि वो अवेयरनेस बढ़ा सकें harmful condition of the earth की। अर्थ की कंडीशन बहुत हार्मफुल हो गई, तो उन्होंने कौन से ईयर में स्टार्ट किया था? ऑप्शंस है 1982, 1962, 1972 या 1990। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी 1972। इसी साल में बहुत ज़्यादा ग्रीन मूवमेंट स्टार्ट किया गया था एनवायरमेंटलिस्ट की हेल्प के लिए। Okay, next, what was the issue raised by the author in the chapter the ailing planet? Author ने क्या इश्यू, किस बारे में कंसर्न स्टार्ट किया है और डिस्कस किया है हमसे इस चैप्टर में? तो ऑप्शंस हैं deteriorating health of the earth, कि अर्थ की जो हेल्थ है वो डिटोरिएट हो रही है, यानी घट रही है, अर्थ बहुत ज़्यादा हार्मफुल कंडीशन से गुजर रही है। तो yes we can say that कि ये एक कंसर्न और इशू रेज किया है हमारे ऑथर नानी पालकीवाला ने। नेक्स्ट, प्रमोट पॉल्यूशन, पॉल्यूशन यानी कि प्रदूषण को प्रमोट करो और बढ़ाओ, तो ये तो ऑब्वियसली नहीं बोला है ये, बल्कि ये बोला है कि इसको घटाओ। नो पॉपुलेशन कंट्रोल, पॉपुलेशन पे बिल्कुल मत कंट्रोल करो, बिल्कुल बच्चे पैदा करते चलो ताकि और कंजम्पशन बढ़ता जाए और धरती की हालत और ख़राब होती जाए। तो ऑफ कोर्स ये भी नहीं बोला है उन्होंने, तो ये बोला कि पॉपुलेशन कंट्रोल मेजर्स को प्रमोट करो, क्योंकि पॉपुलेशन घटेगी तो ही तो लोगों के रिसोर्सेज का कंजम्पशन घटेगा। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. Next, what are the four principal biological systems that form the foundation of the global economic system? जो आपका पूरा ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम है, इसकी चार ऐसी चीजें हैं, जो चार बायोलॉजिकल सिस्टम्स हैं, आपका पूरा ग्लोब, पूरी दुनिया इसी पे वर्क करती है। तो उन चार बायोलॉजिकल सिस्टम्स के आपको नाम बताने, क्योंकि इन्हीं चार बायोलॉजिकल सिस्टम्स में से जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो अपने रॉ मटेरियल्स को लेती हैं। तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि चार प्रिंसिपल बायोलॉजिकल सिस्टम है तो चार आंसर होने चाहिए। अब इन ऑप्शंस में तो तीन तीन दिए, फिर भी देख लेते हैं। एयर वाटर लैंड, तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि इसके बारे में मेंशन भी नहीं और ये सिर्फ थ्री हैं। हमको कितने बताने? फोर।
Forest, lakes, rivers, again ये भी थ्री है और इसके बारे में कुछ मेंशन नहीं है आपके चैप्टर में। बोथ ए एंड बी, दोनों ए और बी तो गलत ही है, तो दैट मीन्स सी भी गलत होगा। दैट मीन्स क्लियरली आपका आंसर होगा fisheries, grasslands, forest and croplands. Fisheries यानी जितनी भी फिश पॉपुलेशन है इस धरती पे, ग्रासलैंड्स यानी वो सारे लैंड्स जो घास यानी ग्रास से ढके हुए हैं, फॉरेस्ट यानी जितने भी आपके जंगल हैं पेड़ से भरे हुए, क्रॉपलैंड्स यानी वो सारे लैंड्स जिसपे एग्रीकल्चर होता है और आपके क्रॉप्स यानी फसलें ग्रो होती हैं। तो ये चार प्रिंसिपल बायोलॉजिकल सिस्टम्स हैं आपकी ग्लोबल, अ, इकोनॉमिक सिस्टम के, और इन्हीं चारों, ये चारों सोर्सेज हैं जहां से इंडस्ट्रीज अपना रॉ मटेरियल लेती है। तो इसको हमें बचा के रखना है क्योंकि अगर ये खत्म तो धरती खत्म वाला scene. Okay, so option number D is the right option to this question. Next, who said no generation has a free hold on this earth, all we have is a life tenancy with a full repairing lease. ये एक लाइन यूज करी गई है आपके चैप्टर में और किसी ने ये लाइन कही है। इस लाइन का मतलब क्या है पहले तो देखते हैं। इस लाइन का मतलब ये है कि हम सब इस दुनिया में, अ, दुनिया पे एज अ टेनेंट आए, यानी एज अ किराएदार आए। हम कुछ टाइम आएंगे एक किराएदार की तरह इस, अ, अर्थ के रिसोर्सेज यूज करेंगे और वापस मरने से पहले या वापस इस दुनिया से जाने से पहले हमको किराया दे के जाना है। यानी इस अर्थ की जितनी भी चीज़ें यूज़ करी हैं आपको उसको वापस लौटा के जाना है, यानी ठीक करके जाना है। आपने अगर कोई चीज़ ख़राब करी तो ठीक करके जाना है। हम टेनेंसी यानी किराए पर आए हैं, यहाँ पे कोई भी चीज़ हमारी खुद की परमानेंट नहीं है। हम किराए पे यूज़ करके गए, अब आने वाले जो दूसरे किराएदार हैं यानी आने वाली जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है उनके लिए वो सारी चीज़ें छोड़ के जानी है ताकि वो यूज़ कर पाएँ। तो ये लाइन किसने बोली है? तो ये लाइन जिस-, जिसने बोली उसके चार ऑप्शंस हैं। ड्यू पॉन्ट ने बोली है? नहीं, मिस्टर ड्यू पॉन्ट ने ये चीज़ नहीं बोली। पीएम मोदी, हमारे म-, नरेंद्र मोदी जी भाई साहब ने ये कही है, तो भाई उन्होंने भी ये चीज़ नहीं बोली, हमारे पीएम ने नहीं बोली। मार्गरेट थैचर, मार्गरेट थैचर एक फीमेल है और ये यूके यूनाइटेड किंगडम्स की कभी प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हैं। तो यस, इन्होंने ही ये लाइन कही थी जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करी। Lester Brown, no, Lester Brown ने भी ये चीज़ नहीं की कही। So option number C Margaret Thatcher ने ये लाइन कही है और ये क्लियरली आपके चैप्टर में मेंशन्ड भी है। Next, dash has a most crucial role to play in this new era of responsibility. ऐसी कौन सी चीज है जिसका सबसे मेजर, सबसे इंपॉर्टेंट रोल है हमारे एनवायरनमेंट में in the era of responsibility? यानी अभी वो एरा चल रहा है, वो ज़माना, वो टाइम चल रहा है कि सब लोग रिस्पॉन्सिबल बने अपनी धरती को बचाने के लिए। तो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के समय में कौन सा ऐसा सेक्टर है हमारी दुनिया में जो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करे धरती को बचाने के लिए? तो ऑप्शंस है पॉपुलेशन, भाई पॉपुलेशन कोई ऐसा सेक्टर नहीं, पॉपुलेशन तो कम ही करो तो ज़्यादा बेटर है भाई। इंडस्ट्री, यस, ये एक आंसर हो सकता है। और ऑप्शंस देखते हैं, डिफॉरेस्टेशन बोल रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन करो, पेड़ काटो, तो भाई ये कोई रिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड थोड़ी है। एफॉरेस्टेशन यानी पेड़ लगाना एक रिस्पॉन्सिबल आपका एक्टिविटी है। डिफॉरेस्टेशन से तो और हालत खराब जाएगी। ऑल ऑफ द अबव हो नहीं सकते, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number B, industry. Industry ही है जो कि सामान बनाती है और फिशरीज, ग्रासलैंड्स, क्रॉपलैंड्स और हर सेक्टर में से क्या लेती है, सामान बनाने के लिए रॉ मटेरियल। तो जितनी ज़रूरत की चीज़ है उतने ही रॉ मटेरियल लो, वेस्ट मत करो। तो इंडस्ट्री के ऊपर, उसके कंधों के ऊपर सबसे ज़्यादा अलग-अलग इंडस्ट्रीज के ऊपर कंधों के पे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई तुम सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लो कि तुम ही उतनी ज़रूरत की चीज़ें लो ताकि चीज़ें वेस्ट ना हो। Okay, so option number B industry is the right option to this question. Next, where was the first nation wide green party founded? ऐसी कौन सी जगह है जहां से दुनिया की पहली ग्रीन पार्टी यानी ग्रीन मूवमेंट पार्टी बनी थी? तो ऑप्शंस है न्यूजीलैंड, अमेरिका, अफगानिस्तान या आयरलैंड। तो क्लियरली आपके चैप्टर में मेंशन्ड है न्यूजीलैंड में आपकी फर्स्ट ग्रीन पार्टी फाउंडेड हुई थी, यानी सबसे पहले यहीं पर ही स्टार्ट हुई थी। So option number A New Zealand is the right option to this question. Next, who said we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children? आपके चैप्टर में एक लाइन यूज हुई है कि हम लोगों ने इस धरती को अपने फोर फादर्स यानी अपने पूर्वज, अपने एंसेस्टर्स से विरासत में नहीं लिया, हम लोगों ने समझो इस धरती को अपने फ्यूचर जनरेशन, अपनी आने वाली जनरेशन से बोरो किया है, यानी कुछ समय के लिए यूज करने के लिए लिया है। इसका मतलब ये है कि धरती हमारे बाप दादा की नहीं है जिसने हमें दे दिया और उसके साथ जो करना है करो, यूज करना है इसके रिसोर्सेज को, वेस्ट करते चलो हमारी धरती को। आप ये समझ के चलिए कि हमने तो इस धरती को किराए पे या कुछ दिनों के लिए बोरो किया है अपनी फ्यूचर जनरेशन से। ये समझो कि हमने हमारे बच्चों के लिए, बच्चों के लिए हमको अब ये देना है, उन्हीं से हमने बोरो किया। तो हम जब अपने बच्चों के लिए कोई चीज़ रखते हैं तो हम उसको बचा के रखते हैं ना कि हम थोड़ा बहुत जितनी ज़रूरत का उतना यूज़ करें, फिर अपने बच्चों के लिए देंगे। लेकिन अगर कोई चीज़ हमें हमारे बाप दादा से, अपने पूर्वजों से मिलती तो हम क्या करते हैं, अंधाधुंध यूज़ करते हैं। तो आप ये समझो कि इस धरती को आपने अपने पूर्वजों से नहीं लिया है, आपने इसको बचा के रखना है अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए, तब जाके आप इसके रिसोर्सेज को यूज जितना आएगा उतनी चीज़ों को ही यूज करोगे, वेस्टेज नहीं करोगे। क्योंकि जिन चीज़ों की आज आपको ज़रूरत है, कल आपकी आने वाली पीढ़ी को, आपकी फ्यूचर जनरेशन को भी इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो ये लाइन किसने बोली है? ऑप्शंस है मार्गरेट थैचर, मार्गरेट थैचर ने ये लाइंस नहीं बोली है। मिस्टर लेस्टर ब्राउन, नानी पालकी वाला, नानी पालकी वाला ने तो ये चैप्टर लिखा है। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, दैट मीन्स आंसर है हमारा मिस्टर लेस्टर ब्राउन, और यही क्लियरली मेंशन्ड है आपके चैप्टर में। So option number B mister Lester Brown ने ये लाइन बोली है। Okay, Next, when did the green movement start? ये जो ग्रीन मूवमेंट है ये कब स्टार्ट हुआ था, कौन से ईयर में? तो ऑप्शंस हैं 50 इयर्स अगो, 50 साल पहले, 11 इयर्स अगो, 11 साल पहले, नियरली 2 इयर्स अगो, 2 साल पहले, नियरली 25 इयर्स अगो। तो आपके चैप्टर में क्लियरली मेंशन्ड है कि 25 साल पहले ये स्टार्ट हुआ था ग्रीन मूवमेंट का, ओके, न्यूजीलैंड में। So option number D is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट का नाम डालिए magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही आप वेबसाइट का नाम डालेंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा। फॉर एग्जांपल आपको उसमें इंग्लिश के वीडियोस देखने तो क्लियरली सेपरेटली मेंशन्ड है, यहाँ पे Hornbill, यहाँ पे स्नैपशॉट्स। फॉर एग्जांपल आपको Hornbill के वीडियोस देखने तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट ऑफ वो वीडियोस आ जाएंगे जो हमने आपके लिए प्रेजेंट करके रखी हैं। आपने इस किसी ऑप्शन पे क्लिक किया फॉर एग्जाम्पल तो मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो आई होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे आपको इजीली वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो इजीली कैसे आप वेबसाइट से उसको एक्सेस कर सकते हैं। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए bye bye and take care.